नमस्कार दोस्तों कैसे हैं आप सब मैं डॉक्टर सपने सागर जैन होमियोपैथी के अपने इस यूट्यूब चैनल पर एक बार फिर से आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत करता हूँ दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं एक ऐसी कॉमन समस्या के बारे में जिसमें से हमें से कई सारे लोग पीडित होते हैं परंदू उनमें हम इतना ज्यादा टाइम ले लेते हैं उस चीज को किसी भी डॉक्टर से कंसर्ड करने में कि बीमारी दीरे दीरे बढ़ती चली जाती उसके कारण यह develop होती है उन्हीं मेंसे develop होने वाली एक समस्या है और इसका development है यो इसलिए होता है क्योंकि जो rectal और annal veins जो होती है उनमें vericocity develop हो जाती है और जब कभी पर pressure पढ़ता है तो वह जो veins है जिन पर dilatation और contraction की जो चमता होती है वो ख़तम हो जाती है दीरे दीर जो है वो rapture कर जाती है और वहां से जो है blood का oozing होने लगती है blood निकलने लगता है bleeding होने लगती है उसको हम लोग hemorrhoids कहते हैं दोस्तों अब हम बात करेंगे main causes के बारे में कि आखिर piles होते क्यों है सबसे पहले उसका reason है prolonged sitting मतलब कई गंटों तक बैठे रहना बहुत सारे ऐसे IT professionals हैं corporate sector में काम करने वाले लोग हैं जो कि बहुत ज़्यादा लंबे समय तक बैठे रहते हैं और बैठे हुए काम करते हैं दूसरा है lake of physical activity means कि अब चुकि वो बहुत ज़्यादा लंबे समय तक काम करना है तो उनकी बाड़ी में कोई physical activity नहीं हो रही है बहुत ज़्यादा जिसके कारण कि वो उनका जो parastartetic movement है हमारी intestine का वो normal नहीं रह पाता है और जिसके कारण intestines धीरे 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 काम करना कम कर देती हैं तीसरा जो reason है वो है obesity obesity means more data जब हमारी बाड़ी में fat का deposition बहुत ज्यादा बढ़ने लगता है overweight होने लगते हैं तब उस condition को obesity कहा जाता है और इस obesity के कारण patients में intra-abdominal pressure जो है वो बढ़ने लगता है उस intra-abdominal pressure से दीरे दीरे रेक्टल प्रेशर वड़ता है जिसके कारण वहाँ पर जो बेंस है वो डाइलेट और contract होने की छमता खतम हो जाती है उनकी और जिसके कारण ultimately वहाँ पर हेमरोइट्स का development हो जाता है तो चौथा reason है pregnancy जो में जिन महिलाओं में pregnancy के दौरान इंट्र-abdominal pressure ज़्यादा हो जाता है उन महिलाओं में भी यह हेमरोइट्स या piles की समस्या देzkने में मिलती है यह जो piles होते हैं यह हेम्रोइट्स होते हें यह दोतारहके होते हैं internail और external Propil GEC जैसा की नाम से की खतम भी हो जाते हें लेकिन इनकाका जो सबसे में जो इनके कारण जो तकलीफ होती है वह है पेञ осв बर्निंग बहुत ज्यादा external piles के कारण pain और burning होती है दूसरा प्रकार है internal hemorrhoids internal hemorrhoids जैसे की नाम सही समझ में आ रहा है कि यह rectum के अंदर होते हैं कि काफी deep होते हैं इन में दर्द बहुत कम होता है दर्द कम होने का कारण है क्योंकि यह rectum का area होता है वहाँ पर pain sensation के जो receptors होते हैं वह बहुत कम होते हैं अब यह internal hemorrhoids होते हैं यह बहुत ज्यादा होते हैं और इनी में सबसे ज्यादा जो है वह bleeding होती है क्योंकि वहाँ पर बार बार लगता है इस टूल के कारण वहाँ friction develop होता है roughness के कारण और वहाँ पर बहुत जल्दी जो है जो veins है वो टूड जाती है रप्चर हो जाती है और वहाँ से bleeding होने लगती है अब हम बात करते हैं कौन-कौन से symptoms होते है bleeding होती है pain होता है during and after stool anal में जो है वो itching होती है एनस के चारों और itching होती है कभी-कभी prolapse हो जाते हैं मतलब वो rectum से बाहर निकलाते हैं एनस किसे नीचे की तरफ आ जाते हैं कुछ उसमें से कभी-कभी secretion भी होता है एक sticky secretion भी होता है और एक rare condition में develop होती है एनीमिया की यदि patient में bleeding बहुत जादा हो रही है और उसका blood loss बहुत जादा है तब उस condition में patient को एनीमिया भी develop हो जाता है दोस्तों अब हम बात करते हैं कि हम इसको रोकें कैसे तो इसमें बहुत जादा कुछ करने की दोस्तों जरूरत नहीं है हमें जो बाहर junk food हम लोग खाते हैं पिजजा बर्गर ये वो तो हमें इन सब चीजों से बचना है दूसरा है कि हमें अपनी diet में fruits और vegetables और ऐसी सबजीया या ऐसे फल जिनमें रेशे बहुत ज़्यादा मात्रा में हो उनको शामिल करना है जिससे हमारी intestines में जो है वो normal movement बना रहे और हमारा जो stool है वो easily pass out हो सके तीसरा है regular morning walk और exercise हमें करनी चाहिए जितनी ज़्यादा हम exercise करते हैं जितनी ज़्यादा हमारी शरीर की physical activity होगी उतनी ज़्यादा हमारी intestines में जो parastatic movement है जो एक rhythmic movement होता है intestine का वो normal बना रहेगा और उसके कारण कभी भी constipation नहीं होगा और constipation नहीं होगा तो hard stool नहीं होगा कर minimum पानी पीना चाहिए और और भी बहुत सारे हमें बचने के तरीके हो सकते हैं जैसे हमें चाय कॉफी जो है आजकल एक बहुत लोगों में शौक है कि चाय कॉफी वह लोग बहुत ज्यादा मात्रा में लेते हैं तो दोस्तों इसकी निर्धारित मात्रा होनी चाहिए एक लोग बहुत होते हैं चाय कॉफी के और हमें उनसे चाय कॉफी से बचना चाहिए और उसके सांथ साथ वेड़ गेन वी एक चुकि उसका रीजन है तो हमें इतना ध्यान रखना चाहिए कि हमारा वेड़ जो है वह बहुत ज्यादा ना बढ़े हैं दोस्तों अब हम बात करत देती है और बहुत अच्छे रिजल्ट हम लोगों को होमियोपेथी में मिलते हैं तो हमें कौन-कौन से मेडिसेंस यूज़ करना चाहिए वो मैं आपको बता देता हूँ तो जो लोग बहुत जादा वरकोहलिक हैं जो घंटों अपने काम में बैठे रहते हैं या जैसे मैंने आपको बताया कि आईटी प्रोफेशनल्स हैं या कॉर्पोरेट सेक्टर में काम करते हैं तो ऐसे लोगों में नक्स मोमिका बहुत अच्छा काम करती है इसकी दो ड्रॉप शाम को सोते टाइम आप ले और केवल दो बूंद दवाई आप देखेंगे कि लगबग 15 दिन में आपको इसके बहुत अच्छे तो यदी इसल्ट बहुत ज़ाई रिलीव मिलता है तीसरी ज़ो मेडिसन है वो autant जो ऐसके लिए बहुत अच्छी मेडिस्ट है चले है केलींग दो नको लगग साभी चलाई ayam दोस्तों Brinealba एक ऐसी medicine है जिसके जो patient होते हैं वो constipation से severely पीडित होते हैं और उनमें जो stool होता है वो भूत ज्यादा hard stool होता है और इसके कारण उनमें बहुत ज्यादा friction हो जाने के कारण bleeding बहुत ज्यादा होती है क्योंकि वहाँ पर जो veins है वो भूर बहुत ज्यादा rupture हो चुकी होती हैं अगली medicine है दोस्तों sulfur sulfur एक ऐसी medicine है जिसमें एनस के चारों और burning बहुत जादा होती है और उस burning को खतम करने के लिए हमें sulfur 30 potency में हम दो बून सुवह या दो बून शाम को यूज कर सकते हैं ऐसा हमें लगबग एक देड़ महीने करना चाहिए जिससे हमारे जो सिंटम्स है वो बहुत जल्दी कंट्रोल हो जाते हैं अगली मेडिसें हैं दोस्तों एसक्यूलस यदि आपको ऐसा लगता है कि हीमरोइट्स के कारण किसी भी पेशेंट को कमर में बहुत जादा दर्ध है उसको बहुत जादा बैक एक की शिकायत है तो उस कंडिशन में एसक्यूलस का मदर टिंचर बहुत अच्छा रहता है और उसकी हमें दस-दस बून सुबह दुपहर शाम एक महीने तक यूज़ करना चाहिए जिससे उसका कमर दर्ध और हिमरोइट्स में बहुत जादा अंतर मिलता है अगली मेडिसन है दोस्तों हैमेमेलेस एक ऐसी मेडिसन है जिसमें यदि पेशेंट को बर्निंग के साथ साथ बहुत जाती है इसमें ब्राइट रेड ब्लड की जो है वो ब्लीडिंग होती है तो यदि ब्राइट रेड ब्लड हिमरोइट के साथ बहुत जादा होता है तो फिर मिलेफोलियम का दस-दस बून दिन में तीन बार यूज़ करना है इसके बाद अगली जो मेडिसन है दोस्तों उस अच्छा काम करती है इसका हमें मदल टिंचर 20-20 बून सुबह शाम लेना चाहिए जिससे जो है हेमरोइट के जितने भी सिम्टम से उनमें बहुत अच्छा रिलीफ मिल जाता है अब दोस्तों मैं आपको बताता हूं एक ऐसा कॉम्बिनेशन जिसका आप कंटिन्यू यूज करेंगे तो आप देखेंगे कि आपका मतलब मेरा अनुभव यह कहता है कि 20-20 साल पुराने जो केसे हैं हेमरोइट के वो भी पूरी तरह लगवक डेड़ से दो महीने में ठीक हो जाते हैं तो आप चाहें तो इन मैडिसेंस को नोड कर लें दोस्तों आपको हैममेलेस मदल टिंचर, एसक्यूलस मदल टिंचर और प्यूनिया ओफिसेंलस मदल टिंचर की 30-30 एमेल की छोटी वाली शीशियां लेकर आना है उनको 100 एमेल की एक बॉटल में एकट्टा कर लें अच्छे से उसको सककशन कर लें उसको शेक कर लें उसके बाद दिन में 10-10 बून दिन में तीन बार या चार बार आप बहुत अच्छे से लें आधे कप पानी में मिलाकर आप देखेंगे कि उससे आपके जो हैं हेमरोइट्स के सारे सिम्टम्स चाहें वो कमरदर्द हो चाहें वो बर्निंग हो और यहां तक की ब्लीडिंग भी आपकी खतम हो जाती है अब इसके सा पूल भी जो है वो सौफ्ट होने लगता है और बर्निंग बहुत कम हो जाती है और एनस के चारों और जो पेन होता है रैक्टम का जो पेन होता है यह जो पेन फुल हमरोइट्स होते हैं उनमें भी काफी कुछ अंतर आ जाता है तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही